प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा छः के सामाजिक विज्ञान humareateet फर्स्ट के पाठ सात, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया का अध्ययन करेंगे। प्रश्न वन है, आओ याद करें मैं मौर्य साम्राज्य में विभिन्न काम धंधों में लगे हुए लोगों की सूची बनाओ। तो इसका उत्तर है, मौर्य साम्राज्य में विभिन्न काम धंधों में लगे लोग। नंबर एक, सरकारी अधिकारी। नंबर दो, कृषक। नंबर तीन, पशुपालक। नंबर चार, शिल्पकार। नंबर पाँच, व्यापारी। नंबर छः, संदेशवाहक। नंबर सात, जासूस। नंबर आठ, फल फूल संग्राहक। नंबर नौ, शिकारी। प्रश्न दो है, रिक्त स्थानों को भरो। का नंबर का है, जहाँ पर सम्राटों का सीधा शासन था वहाँ अधिकारी वसूलते थे, तो इसमें आएगा कर। जहाँ पर सम्राटों का सीधा शासन था वहाँ अधिकारी कर वसूलते थे। खा नंबर का है, राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में के रूप में भेजा जाता था, तो इसमें आएगा गवर्नर या राज्यपाल। राजकुमारों को अक्सर प्रांतों में गवर्नर या राज्यपाल के रूप में भेजा जाता था। गा नंबर का है, मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण और पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे, तो इसमें आएगा मार्गों और नदियों। मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। घा नंबर का है, प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को दिया करते थे, तो इसमें आएगा नजराना। प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को नजराना दिया करते थे। प्रश्न तीन है, बताओ कि निम्नलिखित वाक्य सही है या गलत। का नंबर का है, उज्जैन उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन के मार्ग पर था, तो इसमें होगा गलत। खा नंबर का है, आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे, तो इसका होगा सही। गा नंबर का है, चंद्रगुप्त के विचार अर्थशास्त्र में लिखे गए हैं, तो इसका होगा गलत। घा नंबर का है, कलिंग बंगाल का प्राचीन नाम था, तो इसका होगा गलत। डा नंबर है, अशोक के ज़्यादातर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखे हैं, तो इसका होगा सही। प्रश्न चार है, उन समस्याओं की सूची बनाओ जिनका समाधान अशोक धम्म द्वारा करना चाहता था, तो इसका उत्तर होगा धम्म द्वारा दूर की जाने वाली समस्याएं। नंबर एक, अलग-अलग धर्म को मानने वाले लोगों के बीच आपसी टकराव। नंबर दो, जानवरों की बलि। नंबर तीन, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार। नंबर चार, परिवार और पड़ोसियों के बीच के झगड़े।
प्रश्न पाँच है, धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने किन साधनों का प्रयोग किया? तो इसका उत्तर होगा अशोक के धम्म प्रचार के साधन। नंबर एक, धम्म महामात्य की नियुक्ति की। नंबर दो, विदेशों में धम्म प्रचारक और प्रतिनिधियों को भेजा। नंबर तीन, अशोक ने अपने संदेश को कई स्थानों में शिलाओं पर खुदवाए। नंबर चार, कुछ अधिकारियों को नियुक्त किया जो राजा के संदेशों को उन लोगों को पढ़कर सुनाते थे। प्रश्न छः है, तुम्हारे अनुसार दासों और नौकरों के साथ बुरा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि सम्राट के आदेशों से उनकी स्थिति में सुधार हुआ होगा? अपने जवाब के लिए कारण बताओ। तो इसका उत्तर होगा, दासों के साथ बुरा व्यवहार किया जाता था क्योंकि वे प्राय युद्धबंदी या खरीदे हुए स्त्री पुरुष थे। इनका स्थान वर्ण व्यवस्था में सबसे नीचे होता था। इनकी समस्याओं के निराकरण हेतु कोई भी सामाजिक तथा राजनीतिक संगठन नहीं होता था। सम्राट अशोक के आदेशों से दासों की स्थिति में अवश्य सुधार आया होगा, क्योंकि धम्म के द्वारा दासों की समस्याओं को दूर करने का प्रयास किया गया था। प्रश्न सात है, रोशन को यह बताते हुए कि हमारे रुपयों पर शेर क्यों दिखाए गए हैं, एक पैराग्राफ लिखो। कम से कम एक और चीज़ का नाम लिखो जिस पर इन्हीं शेरों के चित्र बने हैं। तो इसमें उत्तर होगा, हमारे रुपयों पर बने शेरों चित्र का इतिहास महत्वपूर्ण है। सम्राट अशोक के शासनकाल के दौरान चार शेरों की मूर्ति बनाई गई और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया। यह चित्र हम रुपयों, सिक्कों के अतिरिक्त भारत सरकार के द्वारा प्रयोग किए जाने वाले सभी दस्तावेजों, अंतर्देशीय पत्रों तथा स्टैम्प पेपर पर भी देखते हैं। प्रश्न आठ है, अगर तुम्हारे पास अपने अभिलेख जारी करने की शक्ति होती तो तुम कौन सी चार राज राज आज्ञाएँ देते? तो इसका उत्तर होगा, निम्नलिखित चार राज आज्ञाएँ देते। नंबर एक, किसी विशेष वर्ण के प्रति भेदभाव नहीं किया जाएगा। नंबर दो, सभी धर्मों का सम्मान किया जाएगा। नंबर तीन, सभी को शिक्षा का समान अवसर दिया जाएगा। नंबर चार, स्त्रियों को पुरुषों के बराबर का अधिकार प्राप्त होंगे।